हेलो दोस्तों टेकनलोजी और मसीन्स की दुन्या में आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं आपको ऐसे कमाल के फ्यूचरिस्टिक मसीन्स के बारे में बताऊंगा जो जटिल से जटिल काम को भी मिंटों में ही खत्म कर देते हैं तो चलिए फीटों को स्टार्ट करते हैं नमबर वन केज वेल्डिन मसीन्स दोस्तों या मौडन और बेहद विसाल काय मसीन बड़े बड़े कांक्रिट के खंबों वा बड़े पुलों में इस्तमाल होने वाले गोलकार सरीये के धाचों को बनाने के लिए इस्तमाल में लाई जाती है इस मसीन से धाचे बनाने के लिए वरकर सबसे पहले इस मसीन के साचे में पतली लोहे के सरीयों को फिट करते जाते हैं उसके बाद मसीन को स्टार्ट करने पर यह मसीन अपना काम सुरू कर देता है और इस मसीन के साथ ही पतली सरीयों का बंडल रखा होता है जो कि इस मसीन के निरंतर घूमने के कारण इस कोलकार धाचे के साथ लिपटता जाता है और उसके साथ साथ इस मसीन का मेन पार्ट सरीयों के आपस में जुरने वाले भाग को वेल्डिंग भी करते जाता है और कुछी समय में यह मसीन एक मजबूत लोहे का धाचा बना कर रैडी कर लेता है नमबर टू प्लाजमा पावर मैक्स दोस्तो यह फ्यूचरिस्टिक मसीन पूरी तरह से लेजर तकनिक से लैस होता है जो अकार में भले ही छोटा और साधार सा दिखाई देता है लेकिन यह कमाल की मसीन मोटे से मोटे लोहे के प्लेटों को पलक जपकते ही काट देती है दोस्तो अकसर लोहे को काटने के लिए मार्केट में जो मसीने उपलब्ध होती है वे अकार में बहुत बड़े होते हैं जिसका लड़ उनका रख रखाव करना वा उनको दूसरे इस्थानों पर लेकर जाना बहुत मुश्किल हो जाता है लेकिन इस चोटी सी मसीन को कहीं पर भी ले जाकर यूज कर सकते हैं जिसके एक बटन को प्रेस करते ही बहत पावर फूल लेजर की धार निकलती है जो कि लोहे को मानो पतली लकडी के जैसे काट डालती है इस machine की laser छम्ता को कंट्रोल करने के लिए इसमें एक बटन दिया रहता है जिससे आप लोही की मुटाई के हिसाब से इसके laser छम्ता को घटाया बढ़ा सकते हैं जिससे या आपकी बिजली की भी बचत करता है इसके साथ साथ इस मसीन का इस्तमाल लोही को एक attractive design देने के लिए भी किया जाता है दोस्तों बेहत सिंपल सा दिखने वाला या कमाल की मसीन कई लोगों का काम मिंटों में ही कर देती है दरसल इस मसीन का इस्तमाल बड़े बड़े form के टुकड़ों को पतली पतली layer में काट निकली किया जाता है सबसे पहले इस मसीन पर form के टुकड़ों को एक निश्चित दूरी पर रग देते हैं उसके बाद मसीन स्टार्ट होने पर या पैनल गोल-गोल घुमने लगता है जिसकारण इस मसीन में लगे टेज धार-दार blades ये सब form के टुकड़े को निश्चित मोटाई में काटते जाते हैं और इसी तरह से निश्चित मोटाई में काटने के लिए इस मसीन को सेट कर देते हैं और मसीन में लगा blade इन्हें बड़ी सफाई से काटते जाता है तो दोस्तों आज के उड़म बसित नहीं